Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे उसने जो भी किया वो सही था, तुम जो भी सोच रहे हो वो गलत है, तुमने जो भी सुना वो गलत था, मैं जो भी समझा वो सही है। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले वॉटएवर आता है, जिसका मतलब होता है जो भी या फिर जो कुछ भी। इसके बाद सब्जेक्ट आता है, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग अगर सेंटेंस में होती है तो। इसके बाद मेन वर्ब आती है जो कि टेंस के अकॉर्डिंग किसी भी फॉर्म में हो सकती है। इसके बाद अगर प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो इज आएगा और अगर पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो वॉज आएगा और लास्ट में राइट या रॉन्ग में से कोई एक आता है सेंटेंस के अकॉर्डिंग। अगर लिख रहे हैं तो ध्यान रखेंगे कि इज या वॉज और राइट या रॉन्ग को लिखने के पहले कॉमा ज़रूर लगाएंगे। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। उसने जो भी किया वो सही था या फिर उसने जो भी किया सही किया। Whatever she did was right. Whatever she did was right. तुम जो भी सोच रहे हो वो गलत है। Whatever you are thinking is wrong. Whatever you are thinking is wrong. वो जो भी कहता है वो सही होता है। Whatever he says is right. Whatever he says is right. तुमने जो भी सुना वो गलत था। Whatever you heard was wrong. Whatever you heard was wrong. वो तुम्हें जो भी समझा रहा है वो सही है। Whatever he is making you understand is right. Whatever he is making you understand is right. मैंने जो भी समझा वो सही था। Whatever I understood was right. Whatever I understood was right. अब एक सेंटेंस आपके लिए, उसने जो भी बताया वो सही था। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।